मेरी एकलौती संतान मेरा बेटा ही मेरा एकमात्र सहारा था, क्योंकि मेरे पति अब इस दुनिया में नहीं थे। यह गर्मियों का मौसम था और मुझे रोजाना नहाने की आदत थी। हमारे घर में केवल एक ही बाथरूम था जो कमरे में नहीं बल्कि आंगन में स्थित था। जब भी मैं कमरे से निकलकर उस बाथरूम में नहाने जाती थी तो मुझे हमेशा ऐसा महसूस होता था कि कोई मुझे छिपकर देख रहा है। घर में मेरे बेटे सूरज के अलावा कोई और नहीं था और बाहर से भी कोई आने की संभावना नहीं थी। पहले मैंने सोचा कि शायद यह मेरा वहम था, लेकिन धीरे धीरे मुझे यकीन होने लगा कि कुछ न कुछ गड़बड़ जरूर है। फिर भी मेरे दिमाग में केवल एक ही विचार आता था कि घर में सिर्फ मेरा जवान बेटा सूरज ही है और मैं उस पर शक नहीं कर सकती थी। लेकिन समय बीतने के साथ मैंने उसके कुछ ऐसे संकेत देखे जो मुझे चिंतित करने लगे। शुरुआत में मैंने उन संकेतों को नजरअंदाज करने की कोशिश की, लेकिन एक दिन मुझे कुछ ऐसा देखने को मिला जिसने मेरी शंकाओं को और गहरा कर दिया। एक दिन जब मैं बाथरूम से बाहर निकली तो मैंने देखा कि सूरज घर के कोने में छिपा हुआ था और उसकी नजरें मुझ पर ही थीं। मुझे बहुत अजीब लगा, लेकिन मैंने फिर भी खुद को संभाला और यह सोचकर चुप रही कि शायद मैं कुछ ज्यादा सोच रही हूँ। लेकिन अगले कुछ दिनों में मैंने महसूस किया कि सूरज का व्यवहार बदल रहा है। वह अक्सर बिना किसी वजह के बेचैन दिखता था और मुझसे नजरें चुराता था। एक रात जब मैं सोने की तैयारी कर रही थी, मैंने दरवाजे के पीछे से हल्की सी सरसराहट सुनी। जब मैंने जाकर देखा तो मुझे वहां कोई नहीं मिला, लेकिन मुझे पूरा यकीन हो गया कि सूरज कुछ छिपा रहा है। मैं बहुत परेशान हो गई थी और मुझे समझ नहीं आ रहा था कि इस स्थिति से कैसे निपटा जाए। अंततः मैंने फैसला किया कि मुझे सूरज से इस बारे में सीधे बात करनी चाहिए। अगले दिन मैंने उससे बातचीत शुरू की और धीरे धीरे उससे पूछताछ करने लगी। सूरज ने शुरू में कुछ भी नहीं बताया, लेकिन जब मैंने उसे समझाया कि मैं उसकी मां हूं और उसे मुझसे कुछ भी छिपाने की जरूरत नहीं है, तो उसने मुझे सारी सच्चाई बताई। उसने बताया कि उसे कुछ समय से मानसिक तनाव हो रहा था और वह खुद भी नहीं समझ पा रहा था कि उसे क्या हो रहा है। उसने मुझसे माफी मांगी और कहा कि वह खुद को संभालने की कोशिश करेगा। यह सुनकर मेरा दिल थोड़ा हल्का हुआ, लेकिन मुझे पता था कि अब मुझे उसकी अधिक देखभाल करनी होगी और उसकी भावनात्मक स्थिति पर ध्यान देना होगा। इस घटना के बाद मैंने यह सुनिश्चित किया कि सूरज को वह मदद मिले जिसकी उसे जरूरत थी। धीरे धीरे उसने खुद को संभालना शुरू किया और हमारे बीच का वह तनाव भी खत्म हो गया। सूरज के साथ उस बातचीत के बाद मैंने महसूस किया कि उसकी मानसिक स्थिति गंभीर थी, इसलिए मैंने तय किया कि उसे पेशेवर मदद की जरूरत है।
मैं उसे एक मनोवैज्ञानिक के पास लेकर गई जहां उसने अपने अंदर चल रही परेशानियों के बारे में खुलकर बात की। मनोवैज्ञानिक ने बताया कि सूरज अवसाद और चिंता का शिकार हो गया था और उसे सही देखभाल और उपचार की आवश्यकता थी। सूरज ने नियमित रूप से थेरेपी सेशन में भाग लेना शुरू कर दिया। धीरे धीरे उसका व्यवहार बेहतर होने लगा। वह पहले से ज्यादा शांत और संतुलित हो गया। उसने मुझे बताया कि उसे ऐसा महसूस होता था कि वह मुझसे कुछ छिपा रहा है और यह बात उसे अंदर से परेशान कर रही थी। थेरेपी की मदद से उसने अपनी भावनाओं को समझना और प्रकट करना सीखा। मेरे लिए भी यह समय बहुत कठिन था। एक मां के रूप में मुझे अपने बेटे के दर्द को देखना बहुत मुश्किल हो रहा था, लेकिन मैंने ठान लिया था कि मैं हर हाल में उसके साथ खड़ी रहूंगी। मैंने उसकी हर जरूरत का ख्याल रखा और यह सुनिश्चित किया कि वह कभी भी अकेला महसूस न करे। सूरज की हालत में धीरे धीरे सुधार होता गया। उसने अपनी पढ़ाई पर फिर से ध्यान केंद्रित किया और अपने जीवन को पटरी पर लाने की कोशिश की। हमारे बीच का रिश्ता भी और मजबूत हो गया। वह मुझसे अपनी हर बात साझा करने लगा और मैं उसकी हर भावना को समझने की कोशिश करती थी। कुछ महीनों बाद सूरज ने पूरी तरह से ठीक होना शुरू कर दिया। वह फिर से खुश रहने लगा और हमारे घर में पहले जैसा सुख शांति लौट आई। उस कठिन समय ने हमें यह सिखाया कि जीवन में मुश्किलें आएंगी, लेकिन अगर हम एक दूसरे का साथ नहीं छोड़ते तो हम किसी भी चुनौती का सामना कर सकते हैं। मुझे अपने बेटे पर गर्व था कि उसने अपनी मुश्किलों का सामना किया और उन्हें पार किया। मैंने भी उस समय को अपने जीवन की एक महत्वपूर्ण सीख के रूप में लिया और आज हम दोनों के बीच का बंधन पहले से कहीं ज्यादा मजबूत है। समय बीतता गया और सूरज ने न केवल खुद को बेहतर बनाया बल्कि वह अपने जीवन के हर पहलू में सफलता पाने लगा। उसकी पढ़ाई में फिर से रुचि जागी और उसने अपनी पढ़ाई में उत्कृष्ट प्रदर्शन करना शुरू कर दिया। धीरे धीरे वह अपने दोस्तों के साथ भी जुड़ने लगा और उसके जीवन में एक सकारात्मक बदलाव आने लगा। उसकी इस सफलता में सबसे बड़ा योगदान उसकी दृढ़ इच्छाशक्ति और उस सहायता का था जो उसे अपने कठिन समय में मिली थी। मनोवैज्ञानिक की नियमित थेरेपी सेशंस और हमारे बीच की खुली बातचीत ने उसे मानसिक रूप से मजबूत बनाया। वह अब अपने भविष्य के बारे में आशावादी हो गया था और अपने सपनों को साकार करने के लिए मेहनत करने लगा। इस बीच मैंने भी यह समझा कि किसी भी संकट के समय धैर्य और समझदारी से काम लेना कितना जरूरी है। सूरज के साथ बिताया हुआ वह समय मुझे यह सिखा गया कि हमारे बच्चों के मानसिक और भावनात्मक स्वास्थ्य का ख्याल रखना भी उतना ही महत्वपूर्ण है जितना कि उनके शारीरिक स्वास्थ्य का। कुछ समय बाद सूरज ने अपनी पढ़ाई पूरी कर ली और उसे एक अच्छे प्रतिष्ठान में नौकरी मिल गई।
उसने अपने करियर में तेजी से तरक्की की और मुझे उस पर गर्व होता गया। वह अपने जीवन के हर पहलू में संतुलन बनाए रखने लगा और इस बीच उसने यह भी सुनिश्चित किया कि वह अपने मानसिक स्वास्थ्य का भी ध्यान रखे। हमारे रिश्ते में अब और भी गहराई और समझ आ गई थी। हम दोनों ने एक दूसरे के साथ समय बिताना और जीवन के छोटे छोटे पलों का आनंद लेना सीखा। सूरज ने मुझे बताया कि वह कभी नहीं भूल सकता कि मैंने उसके मुश्किल समय में उसका साथ दिया था और अब वह मेरी खुशी और सुख शांति के लिए हमेशा तत्पर रहेगा। इस तरह हमने जीवन के उतार चढ़ाव का सामना किया और उसमें से और भी मजबूत होकर निकले। अब हमारा घर पहले से भी ज्यादा खुशहाल और शांतिपूर्ण था और सूरज की सफलता और खुशियों ने मेरे जीवन को भी खुशियों से भर दिया। मैंने उस समय को एक नई शुरुआत के रूप में देखा जहां हम दोनों ने अपने जीवन को नए सिरे से जीना सीखा। सूरज की सफलता और हमारे बीच की बढ़ती समझ ने हमारे जीवन को एक नई दिशा दी। उसने अपने काम में उत्कृष्ट प्रदर्शन करना जारी रखा और कुछ वर्षों में उसे प्रमोशन भी मिला। वह अपने करियर में तेजी से आगे बढ़ रहा था और उसकी मेहनत का फल उसे मिल रहा था। इस दौरान मैंने भी अपनी जिंदगी में कुछ नए कदम उठाने का फैसला किया। सूरज की तरह मैंने भी अपने शौक और रुचियों को फिर से जीना शुरू किया। मैंने सामाजिक कार्यों में हिस्सा लेना शुरू किया और कुछ संस्थाओं के साथ मिलकर काम करना शुरू किया। मुझे इस बात का एहसास हुआ कि दूसरों की मदद करने से मुझे एक अलग तरह की संतुष्टि मिलती है। सूरज ने भी मेरे इस बदलाव को देखा और उसका समर्थन किया। हम दोनों अब अपने अपने जीवन में खुश और संतुष्ट थे, लेकिन साथ ही हम एक दूसरे के साथ भी जुड़े रहते थे। हम अक्सर एक दूसरे के साथ समय बिताते, बातचीत करते और अपनी खुशियों को साझा करते थे। कुछ समय बाद सूरज ने अपने जीवन में एक और महत्वपूर्ण निर्णय लिया। उसने मुझसे अपने मन की बात कही कि वह अपने जीवन में एक साथी की तलाश करना चाहता है। मैंने उसे समझाया कि वह अपने जीवन के इस नए अध्याय को शुरू करने के लिए पूरी तरह से स्वतंत्र है और मैं उसकी खुशी में ही अपनी खुशी देखूंगी। सूरज ने एक समझदार और प्यारी लड़की काव्या से मुलाकात की और दोनों ने जल्दी ही एक दूसरे के साथ जीवन बिताने का फैसला कर लिया। उनकी शादी हमारे परिवार के लिए एक बड़ा और खुशहाल अवसर था। शादी के बाद हमारा घर और भी ज्यादा खुशियों से भर गया। काव्या बहुत ही स्नेही और समझदार थी और उसने सूरज के साथ मिलकर हमारे परिवार को और भी मजबूत बना दिया। उनके बीच प्यार और समझ थी जो मुझे बहुत खुशी देती थी। सूरज और काव्या ने मिलकर एक खुशहाल जीवन की नींव रखी और मैं उन्हें देखकर गर्व से भर जाती थी। समय के साथ मैं एक दादी भी बनी और वह खुशी बयां करने के लिए शब्द नहीं है।
सूरज और काव्या का परिवार बढ़ता गया और मैंने अपने पोते पोतियों के साथ अपने जीवन के सुनहरे साल बिताने का आनंद लिया। इस तरह हमारी जिंदगी में जो कठिन समय आया था वह अब बीते दिनों की बात हो गई। हमने उस मुश्किल दौर से सीख ली और अपने जीवन को और भी खूबसूरत बना लिया। अब हमारा परिवार पहले से भी ज्यादा खुशहाल, मजबूत और एकजुट था। हम सभी ने यह समझा कि जीवन में चुनौतियां आती हैं, लेकिन अगर हम एक दूसरे का साथ नहीं छोड़ते तो हम हर कठिनाई का सामना कर सकते हैं और उससे भी बेहतर भविष्य बना सकते हैं। जैसे जैसे समय बीतता गया हमारा परिवार एकजुट और खुशहाल बना रहा। सूरज और काव्या अपने बच्चों के साथ एक सुखी जीवन बिता रहे थे और मैं भी अपने पोते पोतियों के साथ समय बिताने का पूरा आनंद ले रही थी। उनकी मासूम हंसी और खेल ने मेरे जीवन में एक नई ताजगी भर दी थी। सूरज और काव्या ने अपने बच्चों की परवरिश में वही ध्यान और समझदारी दिखाई जो सूरज ने अपने कठिन समय के दौरान सीखी थी। वे बच्चों को एक सुरक्षित और प्यार भरा माहौल देने के लिए हमेशा तत्पर रहते थे। उन्होंने सुनिश्चित किया कि बच्चों की शिक्षा और मानसिक विकास के साथ साथ उनके भावनात्मक स्वास्थ्य का भी पूरा ख्याल रखा जाए। मुझे अपने पोते पोतियों के साथ समय बिताना बहुत अच्छा लगता था। उनके साथ कहानियां सुनाना, खेलना और उनके नन्हे सवालों के जवाब देना मेरे जीवन का सबसे प्यारा हिस्सा बन गया था। उनके साथ बिताए पल मुझे अपनी पुरानी यादों में ले जाते थे और मुझे यह एहसास दिलाते थे कि जीवन का हर दौर कितना खास होता है। हमारे परिवार में अब पहले से भी ज्यादा प्यार और आपसी समझ थी। हम सब ने मिलकर इस बात को समझा कि जीवन में सबसे महत्वपूर्ण चीजें प्यार, समर्थन और एक दूसरे के साथ बिताया गया समय है। कुछ समय बाद सूरज और काव्या ने अपने करियर में और भी ऊंचाइयां हासिल कीं। उन्होंने अपने बच्चों को अच्छी शिक्षा दी और उन्हें स्वतंत्र और जिम्मेदार नागरिक बनने के लिए प्रेरित किया। मैंने गर्व से देखा कि मेरे पोते पोतियां भी अपने माता पिता के नक्शे कदम पर चलते हुए जीवन में अच्छे मूल्यों को अपनाने लगे। अब मेरे जीवन का एक नया चरण शुरू हो गया था जहां मैंने अपने परिवार के साथ एक सुकून और तृप्ति भरा जीवन जीना सीखा। मैंने अपने जीवन के हर पल को सराहा और उसे पूरी तरह से जिया। आखिरकार मैंने यह महसूस किया कि जीवन के हर उतार चढ़ाव का एक उद्देश्य होता है। हमने जो कठिनाइयां झेली थी वे हमें मजबूत बनाने के लिए थी और उन कठिनाइयों के बाद जो खुशी और संतोष हमें मिला वह हमारी सबसे बड़ी जीत थी। आज जब मैं अपने परिवार को देखती हूँ तो मुझे गर्व होता है कि हम सभी ने मिलकर जीवन की चुनौतियों का सामना किया और उन्हें पार किया। हमने एक दूसरे का साथ कभी नहीं छोड़ा और यही हमारा सबसे बड़ा बल था। हमारा घर अब सचमुच एक स्वर्ग था जहां प्यार, समझ और खुशियों का साम्राज्य था। जैसे जैसे साल बीतते गए हमारा परिवार और भी समृद्ध और संतुष्ट हो गया।
सूरज और काव्या ने अपने बच्चों को अच्छे मूल्यों के साथ बड़ा किया और वे भी अब अपने अपने जीवन में सफल हो रहे थे। मैं एक दादी के रूप में उनकी उपलब्धियों पर गर्व महसूस करती थी और उनके जीवन के हर छोटे बड़े पल का हिस्सा बनने का आनंद लेती थी। समय के साथ सूरज और काव्या ने अपने बच्चों को कॉलेज में भेजा और वे अपने सपनों की ओर बढ़ने लगे। जब मेरे पोते पोतियों ने अपने करियर में पहला कदम रखा तो मुझे अपनी जिंदगी के संघर्षों की याद आई और मैंने सोचा कि कैसे एक मां के रूप में मैंने सूरज का हाथ थामा था और अब सूरज अपने बच्चों का मार्गदर्शन कर रहा था। जीवन का यह चक्र मुझे एक तरह से पूरा महसूस कराता था। अब मेरे दिन शांति और संतोष से भरे थे। सूरज और काव्या के बच्चे जब भी छुट्टियों में घर आते तो पूरे घर में रौनक लौट आती थी। उनकी हंसी खुशी से घर गूंज उठता और मैं उनके साथ बिताए हर पल को संजो कर रखती थी। मुझे याद है एक बार सूरज और काव्या ने मेरे जन्मदिन पर एक विशेष आयोजन किया था। वे सबने मिलकर मेरे लिए एक बड़ी पार्टी रखी जिसमें हमारे सभी रिश्तेदार और दोस्त शामिल हुए। उस दिन मैंने यह महसूस किया कि मेरे जीवन की सारी मेहनत और संघर्ष रंग लाए हैं। मेरा परिवार मेरे आसपास था, खुश और सफल, और इससे बड़ी खुशी मेरे लिए और कुछ नहीं हो सकती थी। जैसे जैसे मेरे जीवन की शाम ढल रही थी, मैंने खुद को अधिक से अधिक संतुष्ट और आभारी महसूस किया। मैंने अपने जीवन के हर अनुभव से कुछ न कुछ सीखा था और अब मैं उन सबके साथ एक संतुलित और शांतिपूर्ण जीवन जी रही थी। अब जब मैं अपने जीवन के सफर को पीछे मुड़कर देखती हूँ तो मुझे इस बात का एहसास होता है कि जीवन में हर मुश्किल घड़ी हमें कुछ सिखाने के लिए आती है। सूरज के साथ बिताया वह कठिन समय न केवल उसे बल्कि मुझे भी एक मजबूत इंसान बना गया था। हमारे बीच का रिश्ता उस वक्त और भी गहरा हो गया था और वह बंधन आज भी वैसा ही मजबूत है। अंततः मैंने यह सीखा कि परिवार ही हमारी असली ताकत है। हमारे परिवार के साथ बिताए गए पल ही हमारी सबसे बड़ी पूंजी हैं। अब जब मैं अपने पोते पोतियों को बड़ा होते देखती हूँ तो मुझे यह विश्वास हो जाता है कि हमारे परिवार की यह परंपरा और मूल्य आने वाली पीढ़ियों तक चलेगी और हमारी खुशियों का यह सिलसिला यूं ही बना रहेगा। इस तरह मेरी जिंदगी एक सजीव उदाहरण बन गई कि कैसे प्यार, धैर्य और समर्थन के बल पर हम हर तूफान का सामना कर सकते हैं और एक खुशहाल, शांतिपूर्ण जीवन जी सकते हैं। अब मैं एक सुकून भरे जीवन के साथ अपने परिवार की खुशियों को देखती हूँ और अपने जीवन के हर पल का आनंद लेती हूँ, यह जानते हुए कि मैंने अपनी भूमिका अच्छी तरह निभाई है।